Hello and Welcome Back Dear Student, आज का जो हमारा सेशन है, इसमें हम लोग सीखने वाले हैं कि कैसे हम अपने जो font इंसर्ट करते हैं, उसमें style कैसे लगा सकते हैं, साथ ही अगर आपके पास कोई image है जो आप अपने document में इंसर्ट करना चाहते हैं, तो वो कैसे कर सकते हैं, सेशन शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि जो last session में हम लोगोंने table insert करना सिखा था, table create करना सिखा था, table पे work करना सिखा था, कैसे हम row insert कर सकते हैं, column insert कर सकते हैं, साथ ही उसका background कैसे change कर सकते हैं, तो last session से आप सभी students से question है, कि आपको comment box में लिखके बताना है, मुझे shortcut की क्या होती है, table को create करने की shortcut क्या होती है, इसका answer मुझे comment box में लिखके बताना आप सभी को, so session start करते हैं, using the font work gallery, जो open office writer हम लोग use कर रहे हैं, उसके अंदर क्या है, आपके पास inbuilt font work gallery होती है, यानि कि आपके पास different styles available होती है, कि जो text आप लोग लिखेंगे, उसके आप different styles जो आपको appropriate लग रहा है, उसका use करके आप उसको implement कर सकते हैं, आप अपने text के उपर, और उसके लिए आपको क्या steps follow करने होंगे, सबसे पहले आपको font work gallery है, वो आपके drawing बार के अंदर आपको मिलेगी, menu बार में जो drawing option होता है, वहाँ पे जाएंगे आप, और जो drawing toolbar, अगर not visible हो, तो आप क्या करेंगे, view button पे जाएंगे toolbar, और toolbar में आप drawing option पे जा सकते हैं, दूसरा जो आप drawing button पे click करेंगे, तो आपके पास नया dialogue box खुलेगा, font gallery dialogue box, और उस font gallery dialogue box में आपको कोई भी style select करनी है, और उसके बाद आपको ok बटन पे click कर देना है, तो आपका जो है, जो design आपने choose किया है, वो आपके text पे आपको, आपके document में आपको appear हो जाएगा, और इसका जो shortcut है, वो आप नीचे देख सकते हो, यहाँ पे बना होता है, आप यहाँ से इस बटन पे click करके भी इसको access कर सकते हो, जो drawing वार है उससे जो आपके पास style available होती है, आपकी font work gallery में, यह different styles होती है, आप इन में से जो भी आपको appropriate लगती है, आप उसको use कर सकते हो, select कर सकते हो, और select करने, जैसे आप उसको select करते हो, वो आपके text पे implement हो जाता है, for example, आपने लिखा font work, और font work में आपने जो आपका style है, यह style आपने select किया, तो आपके font होगा, उसका style कुछ ऐसा होगा, और आपका visibility होगी, आपके document में उसकी वो कुछ ऐसी होगी, तो आप इस तरीके से आप अपने जो text आपने insert किया है, उसके उपर different styles implement कर सकते हैं, दूसरा, आपके पास जो तरीका है, कि आप अपने double click कर सकते हो, जो design आपने किया है, और जो आपका default text होगा, उसको change करके edit कर सकते हो, अपना जो नया text लिख सकते हो, साथ ही जो आपने change किया है text को, वो change text जो होगा, वो उस style के साथ आपके जो document है, उसमें नजर आएगा, जैसे by default यह क्या लिखाओ, font work लिखाओ है, आप इसको double click करके edit कर सकते हो, और आप जो word लिखना चाहते हो, वो आपका display हो जाएगा, इस तरीके से आप उसको change कर सकते है, font work जैसे लिखाओ है, आपने इसको change कर दिया, font work को double click करके edit कर दिया, और उसको आपने नाम दे दिया, computer, तो अब क्या होगा, style वही रहेगी, लेकिन आपका जो editing के बाद, जो आपको word चाहिए था, आप उस text पे आप अपना style implement कर सकते हैं, अगर मैं बात करूं, image insert करने यह तो आपका था, कि जो text हमने insert के है, उसको different styles हम लोग दे सकते हैं, अगर आपको आपके computer के local system से आपको कोई image आपकी है, जो आप अपने document में integrate करना चाहते हो, import करना चाहते हो, तो वो कैसे insert हम लोग कर सकते हैं, उसके लिए further आपके पास option होता है, आप अपने open office writer, जिस आपके पास इस तरीके से insert picture dialogue box खुल जाएगा, जो आपकी जो local system है, उसकी location देगा, आपको अपने particular location पे जाना है, और उस particular image को click करना है, select करना है, select करने के बाद आप नीचे जो open button है, इस open button पे click करेंगे, तो वो आपकी image आपके document जिस पे आप काम करें, उसमें insert हो यह तो आपके local computer में थी, कि आपके d drive में है या e drive में रखी है, कुछ जो open office writer की predefined gallery होती है, जिसमें already कुछ clips, कुछ images होती है, आप उनका भी use कर सकते हैं, उसके लिए आपको क्या करना होगा, आप tool option पे जाएंगे, tool menu bar में जाएंगे, और gallery select करेंगे, तो gallery जो है वो आपक इस तरीके से आपको नजर आएगी, इन में से कोई भी आप arrow यूज करना चाते हो, background यूज करना चाते हो, bullets, computers, diagrams, तो इसके लिए कुछ predefined आपके पास images होती है, आप उन में से जो आपको appropriate लगती है, आप वहाँ से भी select कर सकते हैं, और उस particular image को आप अपने document में insert कर सकते है उसके बाद जो option आता है, wrapping text, wrapping text का meaning क्या होता है, it is a feature that automatically start a new line when a word in the sequence reaches in the border of the picture, the text box of the margin, there are different options of the wrapping text around the image, यानि कि बहुत बार आप ऐसा देखते भी होंगे, different website पे, blogs पे, या फिर newspaper में, आपकी image लगी होती है, उसके साथ, या तो यहां से लिखना start होता है, right, या फिर आपकी image के, image background में होती है, और आपका image के उपर भी लिखावा होता है, या फिर हो सकता है, आपका image ऐसे है, औ और आपका text कुछ ऐसे लिखा होता है, तो यह different styles होती है, यानि कि हम अपने text को image के साथ कैसे wrap कर सकते हैं, उसके लिए आपका option जो होता है, सबसे पहले जो image के साथ आप text wrap करना चारे हो, आप image को select करें, और select करने के बाद आपके पास wrap option आएगा, तो आप format menu बार में जाए और जो आपको desired option लगता है, यह wrap के according, यहाँ पर different options होंगे, आप इन में से wrap, page wrap, optimal page wrap, जो आपका desired आपका option है, जो आपको required आपकी document के लिए आप उसको select करेंगे, तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, आप अपने जो text है, उसको image के साथ wrap कर सकते हो, तो यह आज का session था हमा हमारा open office writer complete हो जाएगा, उसके बाद हमारी दो आपकी unit रहेंगी, entrepreneur skill और आपकी green skills, वो आपके दो sessions में finish हो जाएगी, further हम लोग move करेंगे, हमारे subjective skill पे, जो 40 marks का जो weightage रखता है, उस पे switch और करेंगे, and during the summer vacation, आप लोग पढ़ते रही है, अगर आपको कहीं भी doubt आता है, त so be serious about your study, thank you